बच्चों, आइए आज हम बीएसटी का एक नया यूनिट स्टार्ट करते हैं, जिसका नाम है कंपनी संगठन और व्यावसायिक वित्त के स्रोत। बच्चों, आपने जो है सोल प्रोपराइटरशिप जाना, यानी एकल स्वामित्व। तो आपने एकल स्वामित्व में क्या जाना कि वहाँ पर जो होता है, एक व्यक्ति क्या करता है, उस बिजनेस का या व्यवसाय का स्वामी होता है और जितने भी अधिकार होते हैं, दायित्व होते हैं, पूंजी लगाने से लेकर के जितनी भी प्रबंधकीय क्षमता होती है, मतलब सब कुछ में कौन इन्वॉल्व रहेगा, वो सिंगल व्यक्ति या एकमात्र व्यक्ति उसमें इन्वॉल्व रहेगा। तो उसे हमने क्या कर, कह दिया कि वह एकल स्वामित्व है। इस तरीके से हमने देखा कि जब एकाकी व्यापार में जो कमियां उत्पन्न हो रही थी, उनको देखने के लिए साझेदारी संगठन का गठन किया गया या वो सामने आया। फिर क्या हुआ, जब साझेदारी संगठनों में कमियां आईं, कुछ दोष उत्पन्न हुए, तब उन दोषों को पूरा करने के लिए संयुक्त पूंजी कंपनी जो है उनको सामने लाया गया या उनका कॉन्सेप्ट हम कह सकते हैं सामने आया। अब ये कंपनियां क्यों सामने आई, वे कौन सी कमियां थी जो कि जिनकी वजह से इस कंपनी संगठन को सामने आना पड़ा या उस कॉन्सेप्ट के बारे में विचार किया गया। देखिए बच्चों, व्यापार जैसे जैसे बढ़ता जाता है, क्या होता है, उसमें पूंजी की आवश्यकता बढ़ जाती है, है ना। पूंजी की आवश्यकता बढ़ने के साथ साथ वहाँ पे क्या चीज़ें होती हैं, दायित्व भी बढ़ जाते हैं, असीमित संसाधन होने लगते हैं, तो वहाँ पे प्रबंधकीय क्षमता भी बहुत बड़ी मात्रा में उसकी आवश्यकता होती है। साथ ही साथ वहाँ पे स्थायित्व भी होना ज़रूरी है। तो इन सभी चीज़ों में कमी पाई गई, मतलब जैसे ही व्यवसाय बढ़ने लगा धीरे, जब कोई भी आप कॉन्सेप्ट देखेंगे तो शुरू में वो छोटा होता है, ठीक है, वो धीरे धीरे बड़ा होता है। हम व्यवसाय को भी इस तरीके से लेके चलें तो जब एकल व्यवसाय से हमने शुरू किया यानी सोल प्रोपराइटरशिप से, तो वो छोटा सा संगठन सामने आया। फिर धीरे से कौन आया, साझेदारी संगठन सामने आया, फिर सहकारी समितियां सामने आई, ऐसे करके बहुत सारे तरह तरह के संगठन सामने आने लग गए।
तो फिर क्या हुआ, जब इन सभी में कमियाँ आने लग गई, तब किसका उद्गम हुआ? कंपनी संगठन का। और वे कौन सी कंपनियाँ थी? जब व्यवसाय बड़ा होने लगा तो पूंजी का अभाव इसका महसूस किए जाने लगा। इसके अलावा असीमित दायित्व आने लगे। फिर क्या हुआ, प्रबंधकीय क्षमता में कमियाँ पाई गई और साथ ही साथ स्थायित्व की कमी भी पाई गई। तो इन सभी समस्याओं से उबरने के लिए किसका कॉन्सेप्ट सामने आया? कंपनी संगठन का कॉन्सेप्ट सामने आया। अब जब हम कंपनी संगठन के कॉन्सेप्ट की बात कर रहे हैं तब इसका उद्गम जान लेते हैं कि इसका उद्गम कब हुआ। इसका जो उद्गम है वो कंपनी अधिनियम 1850 के तहत हुआ और इसमें समय-समय पर कई संशोधन किए गए और इन संशोधनों के बाद अब वर्तमान स्थिति में जो अधिनियम के अंतर्गत ये कंपनी संगठन कार्यरत हैं वो है अधिनियम 2013। तो अगर हम इस कंपनी संगठन के उद्गम को समझें तो हम इस तरीके से भी कह सकते हैं कि एकाकी व्यापार में आई कमियों के बाद क्या हुआ, साझेदारी संगठन सामने आए और साझेदारी संगठन में आई कमियों के बाद संयुक्त पूंजी कंपनी जो है वो सामने आई और इनके उद्गम के बारे में सोचा गया और आज जो कंपनी संगठन चल रहे हैं वो कंपनी संगठन जो है अधिनियम 2013 के अंतर्गत कार्यरत है। आइए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कंपनी का अर्थ क्या है। जैसे कि बच्चों आपने अभी तक समझा कि कंपनी संगठन सामने कैसे आया, अब हम कंपनी के अर्थ को जानेंगे। कंपनी अगर हम उसके बारे में एक विचार प्रस्तुत करें या अगर आप अंदाज़ा भी लगाएँ तो कंपनी क्या होती है? क्या वो व्यक्ति होती है? नहीं, वो क्या होती है, एक ऐच्छिक संस्था होती है जिसका निर्माण लाभार्जन करने के लिए किया जाता है। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात ये कि जो कंपनी होती है वह उसमें पूंजी की बहुत बड़ी मात्रा में आवश्यकता होती है। तब किसी एक व्यक्ति के पास तो पूंजी हो नहीं सकती उतनी बड़ी मात्रा में, तब वहाँ पे अंशधारियों की संख्या क्या हो जाती है, असीमित हो जाती है। मतलब उस कंपनी में बहुत से लोग विनियोग करते हैं या इन्वेस्ट करते हैं अपनी पूंजी को ताकि वो लाभार्जन कर सके। इस तरह से एक बड़ी कंपनी का निर्माण होता है। अब अगर हम कंपनी को समझें तो कंपनी का निर्माण जो होता है कभी भी होता है तो वह विधान द्वारा होता है और उसका समापन भी विधान के अनुरूप ही होगा।
आइए हम कंपनी के कॉन्सेप्ट, उसके अर्थ को जानने के बाद कुछ परिभाषाओं के माध्यम से कंपनी को और अच्छे तरीके से जानने की कोशिश करते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, पहली परिभाषा जो है वो भारतीय कंपनी अधिनियम 2013 की धारा 220 के अनुसार कंपनी से आशय इस अधिनियम के अधीन निर्मित कंपनी से है, यह जो है किसी पूर्व के अधिनियम से बनी कंपनी से है। एक और परिभाषा देखते हैं और स्पष्ट रूप से समझने की कोशिश करते हैं। Sir professor L H Heine के अनुसार कंपनी विधान द्वारा निर्मित एक कृत्रिम व्यक्ति है जिसका उसके सदस्यों से पृथक स्थायी अस्तित्व होता है और उसके पास सार्वमुद्रा होती है। तो अगर हम कंपनी को और अच्छे तरीके से समझने की कोशिश करें या उसका निष्कर्ष निकालें तो हम यह कह सकते हैं कि जो कंपनी होती है एक कृत्रिम व्यक्ति होती है और इसका जन्म जो होता है विधान द्वारा होता है। तो अगर जन्म विधान द्वारा होगा तो इसका समापन भी विधान द्वारा होगा। साथ ही साथ हम यह भी कह सकते हैं कि इसमें जो सदस्यों की संख्या होती है वो असीमित होती है और दायित्व जो होते हैं वो सीमित होते हैं। और साथ ही साथ इनके पास एक सर्व सार्व मुद्रा होती है जिसे हम सील कहते हैं। इसमें जो है कंपनी का नाम लिखा होता है। तो अगर कोई भी डॉक्यूमेंट है, जब तक उस कंपनी का सील उस पर नहीं लग जाता तब तक वो ऑथराइज नहीं माना जाएगा। तो बच्चों, इस तरीके से हमने कंपनी के कॉन्सेप्ट और उसकी परिभाषा को जाना। आइए कुछ विशेषताओं के माध्यम से कंपनी को और अच्छे तरीके से जानने की कोशिश करते हैं। कंपनी की विशेषताएं जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, पहली विशेषता कहती है कि विधान द्वारा निर्मित कृत्रिम व्यक्ति। अब जैसे कि मैंने आपको जब कंपनी का कॉन्सेप्ट समझाया तो मैंने आपको ये भी समझाया था परिभाषा के माध्यम से, जो कि प्रोफेसर हेने ने दी थी। उन्होंने स्पष्ट रूप से कहा था कि जो कंपनी है वो विधान द्वारा निर्मित होती है और यह एक कृत्रिम व्यक्ति होती है, इसके पास अपनी एक सार्वमुद्रा होती है। तो जब ये विधान द्वारा निर्मित होगी, इसकी स्थापना विधान द्वारा हुई, तो साथ ही साथ इसका समापन भी विधान द्वारा ही होगा, ये निश्चित है। तो अब हम, अगर हम कंपनी की बात करें तो कंपनी किस तरीके से कार्य करती है इस बिंदु के अंदर। जो कंपनी होती है वो व्यापार, अनुबंध, संपत्ति पर क्रय विक्रय कर सकती है।
साथ ही साथ, है ना, ये क्या कर सकती है, अन्य किसी व्यक्ति पर स्यू या कोर्ट केस कर सकती है, दावे कर सकती है अगर इसे लगता है कि कंपनी पर किसी भी तरह की समस्या आ रही है तो, और वह उस व्यक्ति के माध्यम से या और किसी कंपनी के माध्यम से आ रही है तो। और इस कंपनी पर भी सामने वाला कंपनी या व्यक्ति क्या कर सकता है, दावे कर सकता है, स्यू कर सकता है या कोर्ट केस कर सकता है, है ना। ये एक डिफरेंट एंटिटी के रूप में कार्य करती है, जिसे कि हम आगे ही पढ़ेंगे, जिसे हम वैधानिक, पृथक वैधानिक अस्तित्व कहते हैं, जो कि आगे इसकी विशेषताओं में सम्मिलित होता है। जो दूसरा इसकी विशेषता आती है, दूसरी विशेषता कहती है शाश्वत उत्तराधिकार या अस्थायी अस्तित्व। इसमें जब कंपनी की बात आती है तब कंपनी जो है उसके मेंबर्स या उसके अंतर्गत जो अंशधारी हैं उनको अगर किसी भी तरह का नुकसान होता है, मान लो उनकी मृत्यु हो गई, तो उनकी मृत्यु हो जाने के बाद वो कंपनी क्या होती है, समाप्त नहीं होती, वो क्या होती है, हस्तांतरित हो जाती है। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं अगर आपको समझाऊं, रिलायंस की जो स्थापना थी वो धीरू भाई अंबानी जी ने की थी, लेकिन आज जो है मुकेश अंबानी उस कंपनी को चला रहे हैं। तो क्या समझ में आता है, क्या धीरू भाई अंबानी जी की मृत्यु के बाद कंपनी ख़त्म हो गई? नहीं, उनके बाद जो है उनके अधिकार जो है हस्तांतरित होकर कर कहाँ आ गए, मुकेश अंबानी के पास। और अभी भी जो है वो कंपनी चल रही है, है ना। किसी भी व्यक्ति के या अंशधारी के मृत्यु हो जाने के कारण या उसके दिवालिया हो जाने के कारण या अपने अंशों को छोड़ देने के कारण वह कंपनी जो है किसी भी तरीके से क्या होती है, उसका समापन नहीं होता। कहने का मतलब इतना ही है। बच्चों अगर इस कॉन्सेप्ट को देखें तो इसमें एक इंग्लिश का स्टेटमेंट आता है, इंग्लिश में कहा जाता है members may come, members may go, but the company goes on forever. मतलब जो उनके साथ के लोग हैं मेंबर्स, वो आएंगे, मेंबर्स जाएंगे, लेकिन जो कंपनी है वो हमेशा चलती रहेगी, चलती रहेगी, वो कभी रुकती नहीं। जैसे कि मैंने पहले बिंदु में आपको बताया कि कंपनी का निर्माण अगर विधान द्वारा होगा तो उसका समापन भी विधान द्वारा ही होगा। किसी भी मेंबर के आने जाने से, चाहे वो दिवालिया हो जाए, चाहे वो मृत्यु को प्राप्त हो जाए, चाहे उसने अपने अंश छोड़ दिए हों या किसी और को विक्रय कर दिए हों और कंपनी छोड़ के चला गया हो, किसी भी केस में कंपनी जो है समाप्त नहीं होती अपने मेंबर्स के आने जाने से। आगे बढ़ते हैं, फिर देखते हैं तीसरी विशेषता को, जो कि कहती है प्रतिनिधि व्यवस्था, यानी अब इसमें क्या होता है, आपने जैसे देखा कि एक कंपनी जो होती है बहुत सारे लोगों से मिलकर बनी होती है, मतलब इसमें अंशधारियों की संख्या बहुत अधिक मात्रा में होती है। मतलब जो उसका ओनर हुआ, मालिक है ना, जिसका स्वामी कह सकते हैं हम, जो कंपनी का स्वामी है और अंशधारी हैं, ये लोग जो हैं मिलकर एक अलग से संचालक मंडल का निर्माण करते हैं, जो कि क्या करते हैं, प्रबंधकीय व्यवस्था बनाए रखते हैं या कंपनी में प्रबंधन का ध्यान देते हैं। ये जो अंशधारी और स्वामी होते हैं ये प्रबंधकीय व्यवस्था में हस्तक्षेप नहीं करते। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं सीमित दायित्व। अब इसमें क्या होता है कि जिन अंशधारियों ने जितने अंश लिए हैं कंपनी के, उनके दायित्व उतने ही बनते हैं। मतलब इन केस अगर कंपनी जो है उसको लॉस होता है या उसको हानि होती है, तो उन्होंने जितने अंश लिए या उनके जितने शेयर्स है उस कंपनी में, उतनी ही उनको हानि वहन करनी पड़ेगी। किसी भी तरह की हानि उनकी निजी संपत्ति पर उनको वहन नहीं करनी पड़ेगी। सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट यही है कि उनको जो भी हानि वहन करनी पड़ेगी, उनके जितने भी शेयर्स उन्होंने खरीदे हुए हैं उस कंपनी के, उन्हीं शेयर्स पे उनको हानि वहन करनी पड़ेगी, है ना, उतने की उनके किसी भी निजी संपत्ति पर वो हानि उनको वहन नहीं करनी पड़ेगी। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगली विशेषता। अगली विशेषता कहती है पृथक वैधानिक अस्तित्व। जैसे कि मैंने आपको पहले पॉइंट में बताया था कि एक कंपनी का पृथक वैधानिक अस्तित्व होता है, वो क्या कर सकती है, अनुबंध बना सकती है, संपत्ति का क्रय विक्रय कर सकती है, अपने अनुसार व्यापार भी कर सकती है। और ये क्या कर सकती है, इन सभी कार्यों को करने के साथ साथ जो है कि अलग से दूसरे व्यक्तियों व्यक्तियों पर दावे भी कर सकती है और दूसरे लोग भी इन पर दावे कर सकते हैं, यानी कोर्ट केस कर सकते हैं। तो इससे यह स्पष्ट होता है कि एक पृथक वैधानिक अस्तित्व रखती हैं। अगला हम पॉइंट देखते हैं और वो है लाभ के लिए ऐच्छिक संघ। देखिए, जब भी व्यवसाय किया जाता है तो उसका मुख्य उद्देश्य होता है लाभार्जन करना, ये तो सही बात है। लेकिन जब कंपनी का निर्माण होता है तो लाभार्जन के साथ-साथ समाज सेवा भी उनका एक उद्देश्य होता है। लाभार्जन ज़रूरी है क्योंकि अगर व्यवसाय को मार्केट में बनाए रखना है तो मार्केट में बनाए रखने के लिए उस कंपनी को लाभार्जन करना ज़रूरी है। लेकिन कंपनी के इस उद्देश्य के साथ-साथ उसका एक और उद्देश्य भी होता है कि स्वयं तो लाभार्जन करे, लेकिन साथ ही साथ वह समाज की सेवा भी करे।
अगला बिंदु देखते हैं, अगली विशेषता इसकी कहती है सदस्य संख्या। अगर हम कंपनी को दो भागों में बांटें, जैसे कि आपकी पाठ्यपुस्तक में दिया गया है, तो उसे सार्वजनिक कंपनी और निजी कंपनी में बांटा गया है। अगर सार्वजनिक कंपनी में सदस्यों की संख्या देखें तो कम से कम सात सदस्य होने चाहिए और अधिक मात्रा में अगर हम देखें या ज़्यादा से ज़्यादा हम कहें तो जो निर्गमित अंशों की संख्या है उनके बराबर होती है, मतलब असीमित भी हम कह सकते हैं। और निजी कंपनियों में हम देखें तो कम से कम दो होने चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा पचास होने चाहिए। अब कंपनी अधिनियम जो होते हैं दोनों प्रकार की कंपनियों की सदस्य संख्या पर प्रतिबंध लगाते हैं, है ना, कि बहुत ज़्यादा मात्रा में ये सदस्य संख्या न हो जाए जिससे कि आगे समस्याएँ उत्पन्न हो। तो जो कंपनी के अधिनियम होते हैं वो ये चाहते हैं कि जो सदस्यों की संख्या है वो लिमिट्स में रहें, बहुत कम भी ना हो और बहुत ज़्यादा भी ना हो। आगे बढ़ते हैं, जो अगली विशेषता होती है वो सार्वमुद्रा। सार्वमुद्रा जैसे कि सील मैंने बताया, सील में क्या होता है, सील के अंदर जो है उस कंपनी का नाम लिखा रहता है और इसको धारण कौन करता है, इसको जो धारण करता है वो कंपनी के सचिव को करना पड़ता है, या हम कह सकते हैं कंपनी के सचिव के पास होती है। अब कोई भी कंपनी से रिलेटेड डॉक्यूमेंट ऑथराइज तभी माना जाएगा जब उसमें कंपनी की सील लगी होती है। जब तक उस कंपनी के डॉक्यूमेंट में कंपनी की सील नहीं होगी तब तक उस कंपनी के डॉक्यूमेंट को ऑथराइज नहीं माना जाएगा कंपनी के लिए। तो सार्वमुद्रा ये चीज़ होती है। अब क्योंकि जो कंपनी है वो एक कृत्रिम व्यक्ति है, है ना, कोई फिजिकल हमारे जैसे वो जीवित व्यक्ति नहीं है, ना वो सांस ले सकती है, ना वो खाना खा सकती है, ना वो चल सकती है, ना वो काम कर सकती है, उसके लिए उसको दूसरे व्यक्ति की आवश्यकता है। लेकिन वो एक कृत्रिम व्यक्ति है तो उसका भी हस्ताक्षर होना चाहिए। तो उसको जीवित कौन रखता है, उसको जीवित रखने का काम उसके हस्ताक्षर के रूप में ये सार्वमुद्रा करती है। और ये सार्वमुद्रा जिसे हम सील कहते हैं वो उस कंपनी के सचिव के पास होती है। आगे बढ़ते हैं अगली विशेषता की ओर। अगली विशेषता कहती है हस्तांतरण योग्य अंश। देखिए बच्चों, इसमें कंपनी में सबसे अच्छी बात ये होती है कि अंशों को हस्तांतरित किया जा सकता है। कोई भी अंशधारी अगर ये चाहे कि समय अनुसार वह अपने अंशों को क्रय या विक्रय करना चाहता है या हस्तांतरित करना चाहता है और उससे लाभ अर्जन करना चाहता है तो वो बिल्कुल इस चीज़ को कर सकता है। अगली विशेषता हम देखेंगे आगे बढ़ते हुए तो देखते हैं कि जो नेक्स्ट विशेषता है वो कहती है प्रबंध स्वामित्व से पृथक। जैसे कि मैंने आपको तीसरे पॉइंट में बताया था कि प्रतिनिधि व्यवस्था, उस समय मैंने आपको ये भी बताया था कि जो व्यवस्था होती है, प्रतिनिधि व्यवस्था, वह स्वामित्व और अंशधारियों से अलग होती है। मतलब स्वामी और अंशधारी क्या करेंगे, वो अपने में से ही कुछ संचालकों का चुनाव करेंगे और उससे एक संचालक मंडल का निर्माण करेंगे और ये संचालक मंडल क्या करेगा, उस पूरी कंपनी के मैनेजमेंट को टेक ओवर करेगा और उसका मैनेजमेंट चलाएगा। तो वही बात इस बिंदु में स्पष्ट होती है कि प्रबंध स्वामित्व से पृथक है। मतलब जो संचालक मंडल है वो एज ए मैनेजमेंट काम करता है और यहाँ पर जो कंपनी के स्वामी हैं या उनके अंशधारी हैं उनका किसी भी प्रकार का कोई भी हस्तक्षेप नहीं पाया जाता। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि इसका अंतिम विशेषता क्या है। इसकी जो अंतिम विशेषता है वो कहती है अधिनियम के अंतर्गत ही स्थापना एवं समापन। जैसे कि मैंने आपको बताया कि किसी भी कंपनी का निर्माण, क्योंकि ये एक कृत्रिम व्यक्ति होती है, इसका निर्माण जो है विधान द्वारा होता है, किसी अधिनियम के अंतर्गत किया जाता है। तो कंपनी है उसकी स्थापना अगर अधिनियम के अंतर्गत विधान द्वारा होगी तो उसका समापन भी अधिनियम के अंतर्गत विधान द्वारा ही होगा। तो बच्चों इस तरीके से हमने कंपनी संगठन के कॉन्सेप्ट को जाना, उसके मीनिंग यानी अर्थ को जाना, उसकी परिभाषाओं को जाना और उसकी विशेषताओं को जाना। आइए अब हम कंपनी से होने वाले लाभों और दोषों की चर्चा करते हैं।